हाई, आज मैं आप लोगों को विटामिन D के बारे में बताऊंगी विटामिन D हमारे शरीर के लिए बेहर ज़रूरी है क्योंकि विटामिन D शरीर में केल्शियम को सोखने के लिए भी ज़रूरी होता है और साथ के साथ हड़ियों, मास पेशियों और दाथ को मजबूत बनाये रखने के लिए केलशियम का सेवन जरूरी है लेकिन केलशियम शरीर में तब तक एब्जोर नहीं होगा जब तक शरीर में विटामिन D नहो और आजकल के लाइफस्टाइल की वज़े से विटामिन D की जो प्रॉब्लम है लोगों के अंदर पाई जाती है क्योंकि लोगों को पता ही नहीं है कि विटामिन D के क्या क्या सोर्सिस होते हैं और vitamin D असानी से आपकी body के अंदर पूरा किया जा सकता है क्योंकि अगर vitamin D की कमी आपके शरीर के अंदर है तो उसके कुछ बुरे परभाव आपको देखने को मिल सकते हैं जैसे कि थकावट, हड्डियों जोडों और माशपेसियों में दर्द, बालों का जड़ना, चिर्चिराहट, उर्जा की कमी, पैरों में सूजन, डिप्रेशन आदि सब vitamin D की कमी से होने वाले कुछ बिमारियों के लक्षन है तो चलो आओ मैं vitamin D के कुछ sources के बारे में बताती हूँ जिनकी वज़े से vitamin D की कमी को पूरा किया जा सकता है उसके अंदर सबसे पहले आता है सूरज की रोशनी vitamin D की कमी को पूरा करने के लिए सूरज की रोशनी को एक बहतर विकल्ब माना गया है कहा जाता है कि सूरज की रोशनी में समय बिताने मातर से ही vitamin D की प्रियाप्त मातरा को हांसिल किया जा सकता है तो हमें सूरज की रोशनी को लेना बहुत जरूरी है तो इसको आप 5-10 मिनट के लिए जरूर ले और इससे जादा भी आप इसको ले सकते हैं विटामिन D का दूसरा सोर्स उन लोगों के लिए जो लोग शाकाहरी है और इस बात से प्रेशान है कि विटामिन D की कमी को कैसे पूरा करे तो प्रेशान होने की जरूरत नहीं है क्योंकि दूद हमारे हर घर में मुझूद है और दूद एक ऐसा आहार है जिसे कई पोशक तत्व का भंडार का जाता है इसमें विटामिन D तो भरपूर मातरा में है ही साथ की साथ केलशियम, आईरन, मेगनीशियम, फासफोरस और विटामिन A, B, E परचूर मातरा में मुझूद है तो विटामिन D के लिए आपको दूद को अपने आहार के अंदर शामिल करना होगा तीसरा सोर्स है औरेंज औरेंज में भी विटामिन D परचूर मातरा में पाया जाता है इसलिए विटामिन D से होने वाली समस्याओं को दूर करने के लिए फलों में संत्रे का इस्तमाल किया जाता है ताकि विटामिन D की कमी को दूर किया जा सके इसके बाद आता है मश्रूम मश्रूम को भी विटामिन डी फूर्स में शामिल किया जाता है अन्ने की तरह इसमें अधिक मात्रा में विटामिन डी तो नहीं पाया जाता लेकिन जो लोग नौन वेज खाने से परहिज रखते हैं उनके लिए मश्रूम भी एक अच्छा विटामिन डी सोर्स है तो आप विटामिन डी के लिए मश्रूम को भी अपने अहार के अंदर शामिल कर सकते हैं इसके बाद आता है दही जैसा कि आपको पहले ही बताया जा चुका है कि दूद में विटामिन डी अधिक मात्रा में पाया जाता है वही दूट से बनने वाली दही में भी इसकी मातरा पायजाना ज़रूरी है और खास बात यह है कि दूट के मुकाबले दही इस विटामिन D की कमी को पूरा करने की अधिक शम्ता रखता है तो दही को भी आपको अपने आहार के अंदर शामिल करना होगा विटामिन D की कमी को पूरा करने के लिए अगला सोर्स है मखन एक अन्य शोध के माध्यम से इस बात की भी पुष्टी होती है कि इसमें दूसरे पोशक तत्वों जैसे केलशियम, आयरन, मैगनिशियम, जिंक, विटामिन A, B के अलावा विटामिन D की भी अच्छी मात्रा है इसलिए कहा जाता है मखन के इस्तमाल से विटामिन D की कमी को पूरा किया जा सकता है अगला सोर्स है चीज चीज के इस्तमाल से भी विटामिन D की कमी को पूरा किया जा सकता है क्योंकि इसके अंदर भी विटामिन D की अच्छी मात्रा पाई जाती है इसके बाद आता है अंडा कुछ शाकाहरी लोग अंडा खाते हैं जो लोग अपने भोजन में अंडे को इस्तमाल कर लेते हैं लेकिन कुछ लोग नहीं करते लेकिन जो लोग करते हैं उनके लिए विटामिन D अच्छी मात्रा में इससे पूरा किया जा सकता है तो आप अंडे को किसी भी रूप में इस्तमाल कर सकते हैं आप बॉयल एग भी खा सकते हैं उबले हुए अंडे भी खा सकते हैं आप ओमलेट भी खा सकते हैं तो आप इसको भी अपने आहार में शामिल कर सकते हैं विटामिन D की कमी को पूरा करने के लिए तो ये कुछ sources ऐसे हैं जिनकी वज़े से vitamin D की कमी को पूरा किया जा सकता है सिर्फ थोड़ा सा आपको ध्यान दखना है अपनी lifestyle में अपनी diet के उपर जिससे आप छोटी-छोटी problems को दूर कर सकते हैं बड़ी ही असानी से Thank you